एक इंपोर्टेंट सब्जक्ट नीट के लिए बाइलो जी वो मेरा मेंड सब्जक्ट नीट नीट पिर भी मैं नीट क्लियर कर सकता हूँ तो आप भी कर सकते हो मेरा नाम में मनत है मैं फिलाल SMS मेडियो एलकोले जैपुल में हूँ मेरे नीट में 660 नमबर रहे थे और मैंने 11 में एडमिशन लिया था CLC में 17 अपरेल 2018 को जब मैंने एडमिशन लिया तब मेरा मैन मोटिव था कि मा आई आई टी करूँगा हाँ मेरे को बाइलो जी इतनी अच्छी नहीं लगती थी जब मेरे को बाइलो जी इतनी अच्छी इंपोर्टेंट नहीं नहीं मेरे को बाइलो जी समझ में आती थी कोई ज्यादा मेरे को फिजिक्स और केमिश्टी बहुत अच्छा था था पर B Captio बायोजी मैं मैं कहीं ना कहीं लेक कर रहा था, 50% मेरे अभी तक याद है एक वार में 360 मैंसे 183 आये थे Bailोजी में तो बाइलो जी मेरा मेन सब्जेक्ट नहीं था जब मेरा एक इंपोर्टेंट सब्जेक्ट नीट के लिए बाइलो जी वो मेरा मेन सब्जेक्ट नहीं था फिर भी मैं नीट क्लियर कर सकता हूं तो आप भी कर सकते हों बहुत पड़ी बात है बड़ा मैसेज है आपका मूर सब्जेक्ट बायो ने इसाद जो 50% बायो है 720 में 360 बायो है उसको आप रिकावर किया है प्लीज किसी भी सब्जेक्ट को करने के लिए सबसे जाए इंपोर्टेंट है उस सब्जेक्ट में कॉन्फिडेंस मनाखे रखना स सरद नेम आपने संड्यान भड़ाने का है Forbes Sunult Sensor कोYeah तो महिना नहीं था का उनिया चाहत हुआ कि आप किसी भी तीनो सवजेक्ट मेरा पड़ाईगा कोई उस से ब्रया नहीं पड़ाईगा उनकी ranking हम अपने आप करते हैं, वो अपने subject को best पड़ाते हैं पर उनकी ranking हम अपने आप करते हैं, तो वो ranking आप उनको नहीं करनी चाहिए, कोई भी teacher है जिसका आपको समझ में नहीं नहीं दो, एक भार उसको, उसके पूरी class को एकदम दियान से सुनके देखो फर्स्ट पॉइंड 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 तक आपको सब कुछ समझ में आएगा टीचर सारे अच्छे होते हैं वो रेंकिंग हम डिसाइड करते हैं अगर हम पन वो रेंकिंग छोड़ दें अच्छे करों तो फीजिक्स में मैं सिर्फ उनियुर्सल की लोग डाउन में ने पीवड भार उनियुर्सल की थी और मै Alors ड़्ली टारगेट था कि आज मैं 800 के शुट्वंच 할 Jazz chain करूंगा उनियुर्सल में 10 जार के प्रॉक्स के मैं होते हैं साथ में biology और chemistry के लिए आप NCRT में manly focus करें और किसी भी subject में over confident ना हूँ मेरा physics और chemistry में man subject थे पर मैं यह देखता था कि chemistry में तो मेरे 180 आएंगे chemistry में 180 कोई नहीं रोक सकता मेरे number कम कट सकते हैं या तो biology में कटेंगे या फिर physics में कटेंगे पर ऐसा नहीं हुआ मेरे सबसे कम मार्क्स भी chemistry में है मेरे chemistry में 150 मार्क्स थर्टी वाँ अकले में कट गए कुल साथ कम होई तीस एकले chemistry उड़ा गी chemistry में कम मार्कस आने का यह reason नहीं था वो था मैं over confidence मैं last में सोचा chemistry में मेरे कर दो कटी नहीं सकते मेरे DTS केम DTS होते हैं बाई लोजी का पेपर सबसे कराब जाता था और chemistry का सबसे अच्छा मतलब बहुत अच्छी रहती थी मेरे chemistry में लेकिन फिर भी मेरे chemistry में सबसे कम मार्कस आए क्योंकि मैं और confident हो गया था उस subject के लिए तो किसी भी subject के लिए और confident ना हो सब को level में लेके चलें और सबसे important है कि confidence build up कर के रखें कभी भी आपका confidence low होगा ना तब आप नीट क्लियर नहीं कर पाएंगे चाहिए आपको कितना भी knowledge हो उस confidence को peak पर रखने के लिए मैं हमेशा बहुत से बहुत से बात करता रहता था और trust रखें अपनी coaching के उपर मैं CLC पर पूरा trust था बोस को तो नहीं पता पर में नीट में 2342 रेंग आई थी जो expect नहीं करा था कि मेरी इतनी पीछे रेंग आईगी मैं सोत रहता कि आएगी 1000 में आएगी 500 में आएगी कुछ ऐसे आएगी पर मैं 2342 की रेंग काई फिर मैं CLC गया मैं बोस से कभी directly ऐसे बात नहीं करता था या तो मैं मम्मी को कहता था, मम्मी मोशी को कहते है, मोशी बोस को कहते है, या फिर मैं साहिल विया को कहता था, तो मैं साहिल विया के पास गया, और मैं साहिल विया को कहा कि साहिल विया मैं रिपीट करूँगा फिर से, पिर साहिल विया ने कहा कि ऐसे नहीं होता, तेरे जो को चीए वो तुने दे दिया फैमिली खुश है तो हम भी खुश है ते रैंक से कोई मतलब नहीं है ते फैमिली खुश है हम खुश है और का कि अगर यह कोई एक मतर जो एक जाम यह जो ते रैंकिंग डिसाइड करता है आगे भी बहुत एक्जाम आएंगे पूरी जिंदी नहीं है और इसलिए मैं कहता हूं कि अपनी कोचिंग के ओपर पूरा ट्रेस्ट रखें थैंक यू जैसी एलसी थैंक यू डियर दोस्तों यह होते हैं खतरना कि राड़ी